Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. So सबसे पहले तो ये मेरा पहला वीडियो है इस साल का, तो I would like to wish you all a happy new year. जो भी आप लोगों ने अपने लिए गोल्स बनाए हो इस साल के लिए, I really wish आप वो सारे अचीव करो। अब बात करते हैं इस वीडियो के बारे में। सो uh, so हमने एक प्लेलिस्ट स्टार्ट किया था MLOps के ऊपर। ये वीडियो उसी प्लेलिस्ट का सेकंड वीडियो है। लास्ट वीडियो जो था वो why do we need MLOps के ऊपर था। आज का वीडियो है what is MLOps। Video को शुरू करने के पहले दो बातें बोलना चाहूँगा। First, I am really sorry, पिछले वीडियो और इस वीडियो में थोड़ा गैप हो गया और वो इसलिए हुआ because मैं ट्रैवल कर रहा था तो शूट करने का मौका नहीं मिला। सेकंड uh, बात यह है कि uh, आज का जो वीडियो है इसका गोल बहुत सिंपल है। मुझे आपको एक्सप्लेन करना है कि MLOps exactly होता क्या है। अब ऑनेस्टली स्पीकिंग MLOps समझा पाना थोड़ा मुश्किल चीज़ है क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लेक्स सा टॉपिक है और एक्सप्लेन करने के लिए काफ़ी सारे टेक्निकल टर्म्स यूज़ होते हैं, फैंसी टर्म्स यूज़ होते हैं। तो मैंने इस वीडियो को इस तरीके से बनाया है कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी एक्सप्लेनेशन मैंने रखा है वो बहुत सिंप्लीफाई कर दिया है because मैंने एक Example यूज़ किया है। I am optimistic कि आपको वो Example बहुत पसंद आएगा, रिलेट कर पाओगे। और सेकंड, मैंने कोई फैंसी टर्म्स यूज़ नहीं किए हैं, तो मेरा <laughs> लाइक एक्सपेक्टेशन है कि इस एक वीडियो को देखने के बाद आप किसी के भी सामने ईजिली एक्सप्लेन कर पाओ MLOps क्या होता है। ठीक है, तो और मैं बातें नहीं करूँगा, let's start the video. So even though मैंने अभी तक आपको MLOps के बारे में कुछ नहीं पढ़ा है, बट स्टिल मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा और ये एक सिंपल True/False क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर ट्रू या फॉल्स में बताना है। सो ये एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है स्क्रीन पर। स्टेटमेंट है MLOps is the practice of deploying machine learning models into production so that anyone can use the ML model. ये जो स्टेटमेंट है आपको ये बताना है कि ये ट्रू है या फॉल्स है। अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है। इनफैक्ट मैं भी जब फर्स्ट टाइम MLOps के बारे में सुना था आ, कुछ पाँच छः साल पहले, तो मुझे भी यही लगा कि MLOps is basically a set of principles जिनको यूज करके आप ML models को डिप्लॉय करते हो। बट ये स्टेटमेंट एक्चुअली फॉल्स है। MLOps सिर्फ Machine Learning models को डिप्लॉय करने को नहीं बुलाया जाता, MLOps उससे बहुत कुछ और है।
तो मैं ये मिथ वीडियो की शुरुआत में ही तोड़ना चाहता हूँ, बिकॉज मैंने देखा है लोगों को ये गलत ओपिनियन अपने मन में रखते हुए कि MLOps is just about deploying ML models. तो फिर सवाल ये आता है कि MLOps फिर एग्जैक्टली है क्या, वही हमें इस वीडियो में समझना है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा करेक्ट डेफिनेशन से। सो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, काफी बड़ा सा पांच छह लाइंस का, ये सही डेफिनेशन है MLOps की। एक बार मैं पढ़ के सुनाता हूँ। MLOps refers to the practice and discipline within machine learning that aims to unify and streamline the machine learning system development and machine learning system operations. It involves collaboration between data scientists, ML engineers, and IT professionals to automate and optimize the end-to-end life cycle of a machine learning application. So this is the correct definition. Unfortunately, इस तरह का डेफिनेशन ना कुछ समझाने से ज़्यादा डराता है। आई थिंक आप अग्री करोगे मुझसे, क्योंकि इतने सारे डिफिकल्ट टर्म्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, अ, एक बिगिनर के लिए उनको समझ पाना थोड़ा मुश्किल काम है। तो मेरा प्लान ऑफ एक्शन ये है इस वीडियो में कि मैं इस डेफिनेशन को एक बहुत प्यारे से एनालॉजी के थ्रू समझाऊंगा। ठीक है, हम इस डेफिनेशन पे दोबारा आएंगे, बट उसके पहले हम एक बहुत बढ़िया कहानी पे चलेंगे। हम वो कहानी सुनेंगे, समझेंगे, और जब हम वापस आएंगे तो आप नोटिस करोगे कि आप इस डेफिनेशन को समझ चुके होगे। So I hope you are excited, let's start that story. So ये कहानी एक Engineering स्टूडेंट की है, ठीक है। एक Engineering स्टूडेंट है, uh, कुछ भी नाम हो सकता है उसका, नितिश बुला सकते हो आप उसको, मैं ही हूँ वो स्टूडेंट। तो मैं अभी फर्स्ट सेकेंड ईयर में पढ़ रहा हूँ, और कुछ दिनों में मेरे पेरेंट्स का एनिवर्सरी आने वाला है, मैरिज एनिवर्सरी। तो मुझे लगा कि यार अ, एक काम करते हैं, पेरेंट्स के लिए कुछ करते हैं, एक छोटी सी पार्टी ऑर्गेनाइज करते हैं जहाँ पे उनके जो भी फ्रेंड्स हैं और कुछ रिलेटिव्स हैं उनको इनवाइट किया जाएगा, और मैं खाना बनाऊंगा। ठीक है, तो मैंने खुद से पूछा कि यार मैं क्या बना सकता हूँ, तो अ, एक चीज़ मुझे बहुत अच्छे से बनाने आती है और वो है नूडल्स। मैं नूडल्स बहुत अच्छा बनाता हूँ। तो पार्टी ऑर्गेनाइज हुई उस दिन, गेस्ट लोग आए, पेरेंट्स को भी काफ़ी सरप्राइज मिला। सो मैंने अपना नूडल बनाया, और नूडल बना के जब मैंने लोगों को खिलाया तो रिस्पॉन्स वाज वेरी गुड। मेरे पेरेंट्स ने नूडल्स खाए और बोला कि यार भाई क्या नूडल बनाता है तू, हमने तो आज तक ऐसा नूडल खाया ही नहीं। जो गेस्ट आए थे उन्होंने भी बहुत तारीफ की कि यार this is like one of the best noodles that they have eaten. एक अंकल ने तो यहाँ तक बोल दिया कि भाई अपना Placement वगैरह छोड़ो, you should focus on creating a shop. मतलब आपको अपने लिए एक दुकान खोलनी चाहिए जहाँ पे आप नूडल सेल करो, बहुत कमाओगे।
बहुत तारीफ मिली। तो उस रात मैं बेड पे आके सोया एंड मेरे मन में एक ख्याल आया कि यार सच में मैं बहुत अच्छा बनाता हूँ क्या। तो मेरे मन में ये सवाल आया कि what if सच में मैं एक शॉप ओपन करूँ, एक क्लाउड किचन ओपन करूँ, जहाँ पर मैं स्विगी के ऊपर नूडल्स बना के बेचूं। तो ये आइडिया मुझे अच्छा लगा। अगले दिन मैंने अपने पेरेंट्स से बात की, तो उन्होंने बोला कि ठीक है यार, ऐसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम Engineering कर रहे हो, जो भी तुम्हारे पास टाइम बचता है उसमें वाई नॉट ट्राई एंटरप्रेन्योरशिप, अच्छी बात है, करो। तो मैंने अपने पेरेंट्स से एक छोटा सा किचन खोल लिया, ठीक है, छोटा सा किचन, और मैंने अपना एक अकाउंट बना लिया स्विगी पे, ठीक है। और अज्यूम कर लो कि जो भी नेसेसरी रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे कि वो F S S A I वाला सर्टिफिकेशन लेना होता है या जो भी होता है, वो मैंने ले लिया है। अ, इस किचन में मेरे पास नेसेसरी इक्विपमेंट है नूडल्स बनाने का। और अब पूरा फ्लो क्या है कि कोई यूज़र आता है, वो मेरी दुकान को देखता है स्विगी पे और नूडल्स का ऑर्डर प्लेस करता है। वो ऑर्डर मुझे मिलता है और मैं नूडल्स बनाता हूँ और स्विगी वाले डिलीवरी भैया को दे देता हूँ, वो जा करके सही जगह पहुँचा देते हैं। तो ये छोटा सा मेरा बिजनेस मैंने स्टार्ट कर दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, धीरे धीरे इस बिजनेस की बारीकियों में घुसेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ कि पहले कुछ दिन तो एक दो ऑर्डर्स आते थे, बिकॉज अभी मेरी नई दुकान खुली है तो लोगों को पता नहीं है इसके बारे में। बट धीरे धीरे क्या हुआ कि सिंस मैं बहुत अच्छा नूडल्स बनाता हूँ, तो मेरे जो कस्टमर्स थे शुरू वाले, उन लोगों ने अपने दोस्तों को बताया कि यार एक नया शॉप खुला है स्विगी पे, you should definitely try out that noodle because बहुत ही टेस्टी है। तो ये जो एक दो ऑर्डर्स ऑर्डर्स थे, ये बढ़ करके दिन भर में पाँच से दस ऑर्डर्स तक पहुँच गए। अब जब पाँच से दस ऑर्डर्स तक पहुँचे ना, तो तब मैंने पहली प्रॉब्लम फेस की अपने इस फूड बिजनेस में। प्रॉब्लम क्या थी मैं आपको समझाता हूँ। सो, मेरा काम करने का तरीका बहुत सिंपल था। मैं अपफ्रंट बहुत इन्वेस्टमेंट नहीं डालना चाहता था क्योंकि मुझे नहीं पता है कि दिन भर में कितने ऑर्डर्स आएँगे। तो मेरा काम करने का तरीका बहुत सिंपल था। जैसे ही मुझे स्विगी से एक ऑर्डर का नोटिफिकेशन आता था, मैं दौड़ करके बगल वाली दुकान में जाता था, वहाँ से सब्जी खरीदता था, नूडल का एक पैकेट खरीदता था, मसाले वसाले खरीदता था, अपने किचन में आता था, बनाता था और डिलीवरी वाले भैया को दे देता था। तो दिन भर में मुझे ये दो से तीन बार करना पड़ता था बिकॉज मुझे एक दो ऑर्डर्स ही आते थे। बट जैसे ही ऑर्डर्स का स्केल थोड़ा बढ़ने लगा, जैसे ही दस ऑर्डर्स आने लगे, तो ये पूरा काम मुझे रिपीट करना पड़ा दस बार दिन में। और सडनली से ये फीजिबल नहीं रहा, क्योंकि सोच के देखो, दिन में दस बार जाना, सब्जी खरीद के लाना, नूडल्स खरीद के लाना, और फिर कुक करना बहुत ही हेक्टिक हो गया। तो कोई भी समझदार इंसान आई गेस समझ जाएगा कि उसे क्या करना चाहिए। आइडियली आपको क्या करना चाहिए, आपको एक इन्वेंट्री मैनेज करना चाहिए। मतलब आपको सबसे पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा कि मुझे रफली दिन भर में कितने ऑर्डर्स आ सकते हैं। मान लो मेरे लिए वो नंबर था टेन, तो मैं क्या करूँगा कि मैं एक इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करूँगा। अगर मैं अपने किचन पे फोकस करके आपको दिखाऊं तो what I will do is कि ये मेरा इन्वेंट्री है जहाँ पे मैं अलग-अलग शेल्फ्स बना दूँगा, ठीक है। सो एक शेल्फ पे मैं वेजिटेबल्स रखूँगा, एक शेल्फ पे मैं नूडल्स रखूँगा, एक शेल्फ पे मैं मसाले वगैरह रखूँगा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे बिग बास्केट पे जाना है और मुझे बिग बास्केट पे जाना है और वहाँ पे वेजिटेबल्स सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। कितने ऑर्डर्स के हिसाब से? दस ऑर्डर्स के हिसाब से। फिर मुझे हो सकता है किसी और वेंडर का नूडल पसंद है तो मुझे नूडल सब्सक्राइब कर लेना है दस लोगों के हिसाब से। और फिर किसी और वेंडर का अगर मुझे मसाले पसंद है, स्पाइसेस, तो मुझे मान लो मैं अपफ्रंट एक महीने का मसाला एक साथ ऑर्डर कर लूँगा, तो मैं तीन सौ नूडल्स के हिसाब से मसाले ऑर्डर कर लूँगा। सो बेसिकली मुझे एक इस तरह का सिस्टम क्रिएट करना पड़ेगा जहाँ पे बिग बास्केट से डेली सुबह मेरी दुकान पे दस नूडल जितनी सब्जियाँ आ जाए, एक दूसरी दुकान से दस नूडल के पैकेट्स आ जाए, और एक तीसरी दुकान से हर महीने की पहली तारीख पे तीन सौ नूडल्स का मसाला आ जाए, राइट। जैसे ही वो तीनों चीजें मेरे दुकान पे आएँगी, मेरा काम बस इतना होगा कि मैं उठा करके उनको सही शेल्फ पे प्लेस कर दूँ, सो दैट मैं उसको सही से रिट्रीव कर पाऊँ। अब यहाँ से मेरा चूल्हा कनेक्टेड होगा, चूल्हा मतलब गैस या जो भी सेटअप होगा जहाँ पे भी मैं खाना बनाऊँगा, नूडल बनाऊँगा, और यहाँ पर मैं रिट्रीव करके अपना खाना बनाऊँगा, यहाँ पे मैं पैक करूँगा, और पैक करने के बाद यहाँ पे मेरा एजेंट आएगा, डिलीवरी वाले भैया, उनको मैं दे दूँगा। So this is the setup जो मुझे यूज करना चाहिए आइडियली। तो मैंने यही किया, मैंने रादर देन हर ऑर्डर पे जाके सामान खरीदने के, मैंने एक स्ट्रक्चर फॉर्म कर लिया, and this was the structure. तो ये बन गया मेरा inventory, this was my inventory. और ये जो पूरा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये मेरा इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम था। अब इस सिस्टम के आते ही क्या फायदा हुआ कि एक दिन में अब मैं दस ऑर्डर्स आसानी से फुलफिल कर पा रहा था और मुझे दस बार दौड़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। ठीक है, तो ये मेरा सिस्टम थोड़ा सा स्केल कर गया। आगे बढ़ते हैं कहानी में। अब सिंस मैं बहुत अच्छा नूडल्स बनाता हूँ तो ऑब्वियसली दस पे तो रुकेगी नहीं बात। और लोगों को पता चला मेरे नूडल्स के बारे में, मेरे शॉप के बारे में, तो स्विगी पे और ज़्यादा लोग ऑर्डर्स प्लेस करने लग गए। इनफैक्ट ये ऑर्डर दस से बीस हो गए, बीस से तीस हो गए। करते करते एक दिन तो ऐसा हो गया कि पचास ऑर्डर्स एक साथ आ गए। और तब मुझे पहली बार एक और परेशानी हुई, और वो परेशानी थी कि मैं थक गया। मैं एक दिन में पचास नूडल्स नहीं बना सकता। तो मैंने अपने पापा से बात की कि देखिए सब तो अच्छा चल रहा है, बट एक दिन में पचास ऑर्डर्स आ जाते हैं, मैं तो हैंडल ही नहीं कर पाता। तो आपके पापा ने आपको बोला कि फिर तो बहुत सिंपल है, you have to expand, you have to scale, आपको एक जूनियर शेफ लाना पड़ेगा। ठीक है, आपको एक जूनियर शेफ लाना पड़ेगा, तो पच्चीस ऑर्डर्स वो हैंडल कर लेगा, पच्चीस ऑर्डर्स आप हैंडल कर लेना, राइट। इससे क्या होगा, आपका किचन अब पचास ऑर्डर्स एक साथ मैनेज कर पाएगा। सो अब हमने क्या किया, हमारा जो किचन है उसका स्ट्रक्चर थोड़ा चेंज किया। सो ये बिग बास्केट है, ये ब्लिंकिट है, ये हमारा लोकल कोई दुकान है, इन तीनों जगहों से दुकान में सामान आता है। ये हमारा शेल्फ है जहाँ पे हम सामान को रखते हैं, और यहाँ से अब सामान दो जगहों पे जाता है। सो ये है हमारा फर्स्ट गैस चूल्हा और ये है हमारा सेकंड गैस चूल्हा। यहाँ पे मैं काम करता हूँ, यहाँ पे मेरा जूनियर शेफ काम करता है। इन दोनों जगहों से ये हमारा पैकेजिंग टेबल पे खाना जाता है और पैकेजिंग टेबल से डिलीवरी वाले भैया के पास खाना चला जाता है। तो बेसिकली हमने इस जगह पे पैरेलल प्रोसेसिंग ऐड कर दिया। साथ में भी अगर दो तीन ऑर्डर्स आ गए तो हम लोग दो लोग मिल करके इसको हैंडल कर पा रहे थे। ठीक है, तो अभी तक बेसिकली हमने एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया, एक ऐसा आर्किटेक्चर क्रिएट किया कि हम लोग दिन भर के पचास ऑर्डर्स हैंडल कर पा रहे थे। बट अब एक नई प्रॉब्लम सिस्टम में आई। सो नई प्रॉब्लम क्या आई कि मैं पचास ऑर्डर्स तो आराम से हैंडल कर पा रहा था, लेकिन कुछ दिनों के बाद हमारा जो फीडबैक था स्विगी ऐप के ऊपर वो थोड़ा थोड़ा खराब होने लगा। तो मैं क्यूरियस हो गया कि भाई ऐसा क्यों है। तो जब मैंने रिव्यूज पढ़े तो मुझे पता चला कि एक दो यूजर्स ने लिखा कि भाई जब हमने सैटरडे को आपके नूडल्स ऑर्डर किए तो खाने का टेस्ट बहुत अच्छा था, संडे को जब फिर से ऑर्डर किया तो टेस्ट उतना अच्छा नहीं था, और जब मैंने वापस वेंसडे को ऑर्डर किया तो फिर से टेस्ट अच्छा था। तो जब हम एक ही दुकान से नूडल्स ऑर्डर कर रहे हैं तो टेस्ट इतना फ्लक्चुएट क्यों कर रहा है?
तो थोड़ा सोचने के बाद आपको ये समझ में आया कि एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि जब वो सैटरडे को ऑर्डर कर रहा है और उसको अच्छा लग रहा है, वो मैंने बनाया, यहाँ से वो नूडल निकला। और जब उसने संडे को ऑर्डर किया और उसको अच्छा नहीं लगा, वो एक्चुअली जूनियर शेफ ने बनाया। और ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है बिकॉज आपका जूनियर शेफ उतना अच्छा भी शेफ नहीं है, आपके लेवल का शेफ नहीं है। और आपने उसको ट्रेनिंग के टाइम पे ऐसे ही वर्बली समझा दिया था कि देखो भाई मैं ये सब्जियां काटता हूँ, इतना छोटा काटता हूँ, ये नूडल यूज करता हूँ, इतनी देर तक पकाता हूँ, आपने वर्बल इंस्ट्रक्शंस दे दिए थे। तो उसने वर्बल इंस्ट्रक्शंस लिए, अब ऑब्वियसली उसमें कुछ गैप्स रह गए और उस गैप की वजह से जब वो नूडल्स बना रहा है तो उतना टेस्टी नहीं बन रहा है। तो इंस्टेंटली आपको प्रॉब्लम समझ में आया कि प्रॉब्लम है वर्बल कम्युनिकेशन का। हमें क्या चाहिए, एक स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट, मैं बनाऊं, मेरा जूनियर शेफ बनाए, टेस्ट सेम होना चाहिए। तो यहां पर एक आइडिया आया और आइडिया ये था कि there should be a recipe book जहां पर एग्जैक्टली हर चीज रिटर्न में लिखी हो, कौन सी सब्जियां यूज होंगी, कितने ग्राम यूज होंगी, कौन सा नूडल यूज होगा, कितनी देर बॉईल होगा, उसमें कौन से मसाले डालने हैं, कितना ग्राम डालना है, everything should be clearly mentioned. और हम जब भी नूडल बनाएंगे हम उस रेसिपी बुक को देखकर ही बनाएंगे। सो बेसिकली इस आर्किटेक्चर में हमें एक चीज और करनी है, मल्टीपल जगहों से खाना आ रहा है या रॉ मटेरियल आ रहा है, हमारे इन्वेंट्री शेल्फ पे जा रहा है, वहां से बीच में अब एक नई चीज आ गई और वो है रेसिपी बुक। और जब भी मैं खाना बना रहा हूं या फिर मेरा जूनियर शेफ खाना बना रहा है, हम दोनों इस रेसिपी बुक को देखकर ही बना रहे हैं। उसके बाद पैकेजिंग पे जा रहा है और उसके बाद डिलीवरी पे जा रहा है। ठीक है, तो इस आर्किटेक्चर में मैंने एक एक्स्ट्रा स्टेप लोड किया। अब इस रेसिपी बुक की अच्छी बात क्या है कि this is like a common point, common knowledge point, जहां से हम नॉलेज एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं सिस्टम में। कल को अगर मेरे जूनियर शेफ ने ये बोला कि सर अगर हम पानी को थोड़ा सा और ज़्यादा टेम्परेचर पे बॉईल करें तो हमारा नूडल थोड़ा फास्ट बनेगा, टेस्ट उतना ही अच्छा रहेगा, थोड़ा फास्ट बनेगा, तो वो जूनियर शेफ जाके क्या करेगा, इस रेसिपी बुक में चेंजेस कर देगा। ठीक है, और मैं जब अगली बार खाना बनाने जाऊंगा तो मैं ये अपडेटेड रेसिपी यूज करूंगा। सिमिलरली अगर मुझे कुछ नई चीज पता चली कि यार लेट्स से गोभी डालने से ज्यादा अच्छा टेस्टी लग रहा है ब्रोकली डालने से, तो मैं यहाँ पे आके उस चीज़ को अपडेट कर दूँगा। तो अगली बार जब मेरा जूनियर शेफ नूडल बनाने आएगा तो वो अपडेटेड रेसिपी यूज़ करेगा, गोभी डालने के बदले ब्रोकली यूज़ करेगा। तो ये रेसिपी बुक के आ जाने से क्या हो गया, एक तरीके से सिस्टम में एक वर्जन कंट्रोल आ गया। हम दोनों लोग मिल करके सेम प्रोडक्ट पे काम कर रहे हैं, उसमें चेंजेस कर रहे हैं, बट हमेशा जो हमारा आउटपुट आ रहा है वो एक स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट है, टेस्ट यूनिफॉर्म है। तो ये हमने एक बहुत बड़ा चैलेंज सरपास किया। तो अब इस अपडेटेड आर्किटेक्चर के साथ मेरी दुकान में हम लोग आसानी से 50 ऑर्डर्स डेली हैंडल कर पा रहे थे। बट जैसा कि मैंने बोला, सिंस मेरी रेसिपी में बहुत दम था, तो बहुत क्विकली और लोगों को हमारी दुकान के बारे में पता चला और धीरे धीरे ऑर्डर्स फिर से बढ़ने लग गए। साठ हुआ, सत्तर हुआ, अस्सी हुआ, तो इतने तक फिर भी हम लोग, मैं और मेरा जूनियर शेफ एक्स्ट्रा मेहनत करके हैंडल कर पा रहे थे। एक दिन तो ऐसा हो गया कि सौ ऑर्डर्स आ गए एक ही दिन में। अब ये फिर से थोड़ा डिफिकल्ट वाली कैटेगरी में आ गया। तो मैंने फिर से अपने पापा से बात की कि ग्रोथ तो बहुत अच्छा चल रहा है, बट अब फिर से हम उस कैटेगरी में आ गए, उस डोमेन में आ गए जहाँ पे दो लोग मिलके सौ ऑर्डर्स तो नहीं बना सकते। तो पापा ने फिर से जेनेरिक्स आइडिया दिया कि यार एक काम करो, फिर एक और बंदे को हायर करो, एक और कुकिंग स्टेशन डालो, पैरेलली तीन खाना बनाओ, तीन नूडल्स बनाओ। तो मैंने सोचा ये सॉल्यूशन सही नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि हर पचास पे मुझे एक नया बंदा हायर करना पड़े। व्हाट इफ कल को मैं वन फिफ्टी ऑर्डर्स हिट कर गया तो फिर मुझे चौथे बंदे को लाना पड़ेगा, टू हंड्रेड ऑर्डर्स हिट कर गया पांचवें बंदे को लाना पड़ेगा। प्रॉब्लम क्या होगा कि जितना ज़्यादा लोग आएगा किचन में उतनी जगह नहीं है, तो फिर मुझे बड़ा किचन लेना पड़ेगा, खर्चा बढ़ जाएगा। तो सिंस मैं Engineering स्टूडेंट था, मैं काफ़ी टेक्नोलॉजी पढ़ते रहता था, तो मुझे एक्चुअली एक मशीन के बारे में पता था, एक ऑटोमेटेड कुकिंग मशीन के बारे में पता था, जिसको अगर आप एक रेसिपी प्रोवाइड करते हो, ठीक है, प्रोग्राम करते हो और रॉ मटेरियल्स प्रोवाइड करते हो, तो एकदम मिनिमम सुपरविजन के साथ वो मशीन क्या करता है, आपका खाना नॉट ओनली बना देता है, उसको पैकेज भी कर देता है, डब्बे वगैरह के अंदर डाल भी देता है। और उस मशीन की खासियत क्या है कि वो मशीन एक साथ पैरेलल में चार नूडल्स बना सकता है, मतलब एक साथ पैरेलली वो चार नूडल्स हैंडल कर सकता है और दिन भर में वो 200 से 250 नूडल्स बना के आपको सर्व कर देगा। तो आपको लगा कि ये सही सॉल्यूशन है। मुझे rather than hiring different human beings and teaching them how to cook noodles, I should have just one machine जो स्टैंडर्डाइज्ड हो, रेसिपी के हिसाब से खाना बनाए, पैरेलली चार नूडल्स बनाए और पैकेजिंग भी कर दे। और ये सारी मशीन को हैंडल करने के लिए मुझे सिर्फ एक बंदा लगेगा, तो मुझे नया किचन लेने की भी ज़रूरत नहीं है। तो आपने क्या किया, आपने थोड़ा सा लोन उठाया बैंक से और ये मशीन आपने खरीद ली। तो बेसिकली अब आपका सेटअप कुछ ऐसा दिखता है। ये आपके स्टोर्स हैं, यहाँ से रॉ मटेरियल घुसता है आपके इन्वेंट्री में। इन्वेंट्री के बाद यहाँ पे आपने इंस्टॉल कर दिया अपने इस ऑटोमेटेड कुकिंग मशीन को। इस मशीन में तीन स्टेजेस में काम होता है। फर्स्ट, आप एक रेसिपी प्रोवाइड करते हो, प्रोग्राम करते हो। उसके बाद यहाँ पर पैरेलल में चार कुकिंग टॉप्स हैं जिनमें खाना बन सकता है, और फिर यहाँ पर एक पैकेजिंग स्टेशन है। ठीक है, there is a packaging station जहाँ पर खाना पैकेज होके यहाँ से निकलता है और यहाँ पे आपके डिलीवरी वाले भैया आते हैं और वो ये खाना निकाल के ले जा सकते हैं। और इस पूरी चीज़ को हैंडल करने के लिए आपको बस एक अपने जूनियर शेफ की ज़रूरत है जो बस यहाँ पर रॉ मटेरियल्स डाल देगा और यहाँ से नूडल्स रिसीव कर लेगा। ठीक है, तो इन अ वे ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये पार्ट, ये एक पाइपलाइन का काम कर रहा है जो इस पूरे के पूरे प्रोसेस को ऑटोमेट कर दिया। इससे फायदा क्या हुआ कि अब ये जो सेटअप आपको दिखाई दे रहा है, this can easily handle up to 200 orders per day. So you can see धीरे धीरे आपका ये फूड बिजनेस बड़ा होता जा रहा है। अब आपके पास 120 ऑर्डर्स आ रहे हैं, 150 ऑर्डर्स आ रहे हैं, तो भी आप आसानी से इस मिनिमल सेटअप के साथ उनको आसानी से हैंडल कर पा रहे हो। और अच्छी बात क्या है कि हर कस्टमर को सेम टेस्ट का नूडल मिल रहा है, बिकॉज एक स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट से आपका खाना बन के निकल रहा है। सो लाइफ सही चल रही थी, दिन के ऑलमोस्ट 150 ऑर्डर्स आपको मिलने लग गए। बट धीरे धीरे आपने एक चीज़ नोटिस की, सिंस आप एक पढ़े लिखे समझदार बिजनेसमैन हो तो आप हर चीज़ को ट्रैक करते थे। तो आप एक चीज़ और ट्रैक करते थे कि हर महीने आपका एवरेज डेली यूजर्स या एवरेज डेली ऑर्डर्स कितने थे। तो आपने जब दुकान खोली थी जनवरी में तो वो था अराउंड दस, फेब में थोड़ा बढ़ के वो चला गया था तीस, मार्च में वो पढ़ के चला गया था सत्तर। बट एक चीज आपने नोटिस की कि पिछले तीन महीनों में आपका जो एवरेज डेली ऑर्डर्स हैं कि डेली आपकी दुकान पे कितने ऑर्डर्स पड़ रहे हैं, वो 150 के आसपास ही फ्लक्चुएट कर रहा था। समहाउ ये जो ग्रोथ था वो रुक गया था। आप 150 से ज़्यादा ऑर्डर्स आपको नहीं मिल रहे थे डेली बेसिस पे। And this was concerning for you. तो आपने क्या किया, आपने थोड़ा फीडबैक लेने की कोशिश की अपने कस्टमर से। तो आपको ये पता चला कि आपके जो कस्टमर्स हैं वो एक्चुअली बोर हो गए। बोर क्यों हो गए भाई? बोर इसलिए हो गए क्योंकि आपकी दुकान पे सिर्फ एक आइटम मिलता था और वो है वेज नूडल्स। अब एक ही दुकान का वेज नूडल्स कोई कितनी बार खाएगा? दो बार, चार बार, पाँच बार, उसके बाद बोर हो जाएगा। तो क्लियरली आपके जो यूजर्स थे, आपके जो कस्टमर्स थे, उनको चाहिए था वैरायटी। दे वांटेड कि यार मे बी आप मंचूरियन बनाओ, चिकन नूडल्स बनाओ, शेजवान नूडल्स बनाओ, या फिर कुछ और चीज़ बनाओ, बट थोड़ी वैरायटी ऐड करो अपने शॉप में, तभी तो हम और आकर के अलग अलग चीज़ें ट्राई आउट करेंगे। तो अब आपको एक चीज़ समझ में आई कि आपको अपना मेन्यू एक्सपैंड करना पड़ेगा। You will have to add new menu items. तो इसका मतलब यह है कि आपको अब थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा। तो since you were the head chef, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, तो आपने डिसाइड किया कि भाई मैं अपनी दुकान में, अपनी किचन में एक रिसर्च लैब ओपन करूँगा। इस रिसर्च लैब का एक ही पर्पस होगा कि यहाँ पर अलग अलग नए रेसिपीज ट्राई आउट होंगे, एक्सपेरिमेंट किए जाएँगे, और जो बेस्ट रेसिपी निकल के आएगा उसको हम अपने मेन्यू में ऐड कर देंगे। ठीक है, बेसिकली ये जो रेसिपी बुक है यहाँ पर ऐड कर देंगे इस मशीन के अंदर, सो that और हमारे वैरायटी बढ़ती जाए। तो अब थोड़ा सा ना फोकस करते हैं कि ये रिसर्च लैब कैसे काम करेगी, थोड़ा सा ये आर्किटेक्चर समझते हैं। तो सिंस अभी तक आपको काफ़ी एक्सपीरियंस हो गया था, तो आपने सबसे पहले एक बात समझी कि रिसर्च लैब में भी आपको खाना बनाना पड़ेगा और खाना बनाने के लिए आपको इन्वेंट्री, रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप ये वाली जो इन्वेंट्री है, ये जो आपकी मेन इन्वेंट्री है जहाँ से खाना बनता है, रॉ मटेरियल निकलता है, आप इसको यूज़ नहीं करना चाहते हो, राइट? बिकॉज इसको यूज़ करने से क्या होगा, यहाँ से आपका जूनियर शेफ डेली पूरे दिन खाना रॉ मटेरियल निकाल निकाल के इस मशीन में डाल रहा है, तो बीच में आप भी घुस के काम करोगे तो अच्छा नहीं है। तो आपने क्या किया कि आपने यहाँ से सुबह ही एक छोटी इन्वेंट्री बनाई, लाइक ये एक छोटी इन्वेंट्री बनाई, और हर सुबह आप अपनी बड़ी इन्वेंट्री से सामान उठा करके इस छोटी इन्वेंट्री में डाल देते हो। ठीक है, इसको हम रिसर्च इन्वेंट्री बोल रहे हैं। ऑब्वियसली इसमें कम सामान रहता है, बट हम सुबह मॉर्निंग में ट्रांसफर कर देते हैं कुछ सामान। अब मैं जो हेड शेफ हूँ नितिश, उसका काम क्या है कि वो यहाँ से सामान लेकर के रिसर्च लैब में घुस करके अलग अलग रेसिपीज ट्राई आउट करता है। तो लेट्स से शुरू में मैंने डिसाइड किया कि यार मुझे चिकन नूडल्स बनाना है, तो मैंने एक रेसिपी फॉर्मुलेट किया आ, अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे, और उस रेसिपी को फाउंडेशन पे रख के मैंने पहली बार एक एक्सपेरिमेंट किया और चिकन नूडल बनाया। तो चिकन नूडल ठीक ठाक बना, आपने खा के देखा तो आपको ऐसा लगा कि यार थोड़ा सा और स्पाइसी हो सकता था। तो आपने एक सेकंड एक्सपेरिमेंट रन किया, ये आपका फर्स्ट एक्सपेरिमेंट हो गया। अब आपने एक सेकंड एक्सपेरिमेंट रन किया जहाँ पे आपने थोड़ा ज़्यादा मसाला यूज़ किया, तो जो रिजल्ट आया था वो थोड़ा सा इम्प्रूव किया, बट आपको लगा कि यार स्पाइसी रखते हुए अगर थोड़ा वेजिटेबल्स का कंपोनेंट बढ़ा दें और टेस्टी लगेगा। तो आपने थर्ड एक्सपेरिमेंट रन किया। थर्ड एक्सपेरिमेंट में वेज का कंपोनेंट ज़्यादा था, स्पाइसी भी था, तो टेस्ट और निखर के आया। फिर आपने थोड़े बहुत कुछ कुछ पैरामीटर्स और चेंज करके अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स रन किए। इन टोटल आपने दस एक्सपेरिमेंट्स रन किए और आपने इन सारे एक्सपेरिमेंट्स को अलग अलग पैरामीटर्स पे इवैल्यूएट किया। ठीक है, अलग अलग पैरामीटर्स कुछ भी हो सकते हैं कि स्पाइसी कितना था एक से लेके पाँच की रेटिंग में, न्यूट्रिशन वैल्यू कितनी थी एक से लेके पाँच के रेटिंग पे, आपका टेक्सचर कैसा था, आपका लुक्स कैसा था। ये सारे पैरामीटर्स के बेसिस पे आपने अपने सारे एक्सपेरिमेंट्स को जज किया, इवैल्यूएट किया। तो आपको पता चला कि जो आपका सेवेंथ एक्सपेरिमेंट था उससे जो चिकन नूडल बना था वो बेस्ट था, राइट। तो बहुत अच्छी बात है, डिसाइड हो गया कि कौन सा हमें चिकन नूडल डिप्लॉय करना है प्रोडक्शन में। अनफॉर्चुनेटली आपने एक स्टूपिडिटी की कि ये जो आपने अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स रन किए उस पूरे के पूरे प्रोसेस में आपने केयरफुली नोट डाउन नहीं किया कि मैंने बैच नंबर सेवन में या एक्सपेरिमेंट नंबर सेवन में एग्जैक्टली कितने वेजिटेबल्स यूज किए थे, एग्जैक्टली कितना मसाला डाला था। और इसकी वजह से अब प्रॉब्लम क्या है कि आप बैच नंबर सेवन को रेप्लिकेट ही नहीं कर पा रहे थे, रिप्रोड्यूस ही नहीं कर पा रहे थे। तो इन अ वे आपने ये दस एक्सपेरिमेंट का सामान बर्बाद किया, अपना बहुत कीमती वक्त बर्बाद किया, एंड इस पॉइंट पे आपके पास कोई तरीका नहीं है एग्जैक्टली फिगर आउट करने का कि बैच नंबर सेवन में जो चिकन नूडल बना था वो दोबारा एज इट इज कैसे बनेगा। और यहाँ पर आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सीखी कि कोई भी एक्सपेरिमेंट करो बेटा, उसको अच्छे से ट्रैक करो। तो आपने एक नया फिलॉसफी इंप्लीमेंट किया अपने बिजनेस में जिसको बोला गया एक्सपेरिमेंट ट्रैकिंग। एक्सपेरिमेंट ट्रैकिंग का बहुत सिंपल सा मतलब है कि जब भी आप एक डिश को एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, Carefully note down everything, कितनी सब्जी डली, कितना मसाला डला, कौन सा इक्विपमेंट लगा, कितनी देर चला, टेम्परेचर क्या था, मेजर एवरीथिंग। उसके बाद जो रिजल्ट्स आए कि स्पाइसी कितना है, न्यूट्रिशन वैल्यू कितना है, टेक्सचर कैसा है, लुक्स में कैसा है, उसको भी नोट डाउन करो, सो दैट आप अपने सारे एक्सपेरिमेंट्स को फर्स्ट ऑफ ऑल कंपेयर कर पाओ साइड बाय साइड, और जैसे ही आप किसी एक को सेलेक्ट करो तो आप उसको एज इट इज रेप्लिकेट कर पाओ, उसका रेसिपी जनरेट कर पाओ और उस रेसिपी को अपने इस मशीन में डाल पाओ, राइट। तो ये आपने फिर केयरफुली इंप्लीमेंट किया आपने रिसर्च लैब में कि whenever I will do any kind of experiment और my subordinate will do any kind of experiment, every experiment will be carefully tracked. और इससे अब ये फायदा हुआ कि आपके रिसर्च लैब में स्टैंडर्डाइज्ड एक्सपेरिमेंट्स होने लग गए। तो जैसे ही आपने अपना ये एक्सपेरिमेंट ट्रैकिंग वाला प्रिंसिपल ऐड किया, अब आगे का काम बहुत सिंपल था। आप अपने बेस्ट एक्सपेरिमेंट से जो रेसिपी निकल के आती थी उसको आकर के इस मशीन में फीड करते थे। अपने इस जूनियर प्रोग्रामर को, I am really sorry, junior programmer नहीं, जूनियर शेफ को आ, समझाते थे कि ये नया डिश कैसे बनेगा। मीनवाइल अपने स्विगी ऐप में मैनुअली जा करके उस आइटम को ऐड करते थे और आपका एक नया मेन्यू आइटम ऐड हो गया। बट सिंस आप एक ऑटोमेशन फ्रीक हो, आपको ऑटोमेशन बहुत पसंद है, तो आपने रियलाइज किया कि यहाँ पे काफ़ी कुछ मैनुअली करना पड़ रहा है। तो आपने फिर थोड़ा मार्केट रिसर्च किया तो आपको पता चला कि ये पूरा प्रोसेस करने के लिए एक और मशीन है। सो आपने क्या किया, आपने वो मशीन भी लोन पे खरीद लिया। तो एक बार मैं आपको उस मशीन के बारे में थोड़ा बताता हूँ। सो मान लो वो एक मशीन है जिसमें चार स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है कि आप उसमें अपने एक्सपेरिमेंट्स रन कर सकते हो। दूसरा स्टेप होता है कि आप अपने एक्सपेरिमेंट्स को इवैल्यूएट कर सकते हो कि आपका खाना कैसा बना। और वंस आपका कोई एक पर्टिकुलर रेसिपी सबसे अच्छा निकल के आया, आप उसको इंटीग्रेट कर सकते हो डायरेक्टली टू दिस मशीन। और फोर्थ, आप डिप्लॉय कर सकते हो उस मेन्यू आइटम को directly to the Swiggy app. ठीक है, चार पार्ट्स में ये पूरी मशीन काम करती है। सो आप क्या कर रहे हो, आप यहाँ से खाना निकाल रहे हो, इस एक्सपेरिमेंट वाले सेक्शन में डाल के अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स एग्जीक्यूट कर रहे हो। उन सारे एक्सपेरिमेंट्स का डेटा आप उठा करके इवैल में डाल रहे हो। इवैल क्या कर रहा है, अलग-अलग पैरामीटर्स के बेसिस पे टेस्टिंग कर रहा है कि सबसे अच्छा कौन सा एक्सपेरिमेंट है। जो एक्सपेरिमेंट सबसे अच्छा है उससे रिलेटेड सारी चीज़ों को आप ले रहे हो, कितना वेजिटेबल डला, कितना मसाला डला, कितनी देर कुक किया गया, कंडीशंस क्या थी, ये सबको उठा करके आप ऑटोमेटेड तरीके से एक रेसिपी जनरेट कर रहे हो। आपका ये वाला जो मशीन है और आपका ये वाला जो मशीन है वो कनेक्टेड है, और वो रेसिपी क्या हो जा रहा है, यहाँ पर अपलोड हो जा रहा है। और अब आप क्या कर सकते हो, अपने जूनियर प्रोग्रामर को बोल सकते हो कि एक बार ये जो नया रेसिपी है इसको इस प्रोडक्शन सिस्टम पे चला के देख लो कि जो आउटपुट आ रहा है वो सही है कि नहीं। तो you are doing a test, if the test is giving you satisfactory results, आप फोर्थ स्टेज में मूव कर रहे हो। फोर्थ स्टेज में आप क्या कर रहे हो, अपने इस नए रेसिपी को डिप्लॉय कर दे रहे हो स्विगी ऐप पे। अब इसका मतलब क्या है कि स्विगी ऐप पे कोई यूजर आ करके वो पर्टिकुलर चिकन नूडल के ऊपर ऑर्डर प्लेस कर सकता है। जैसे ही वो ऑर्डर प्लेस होगा, यहाँ पर आपके जूनियर प्रोग्रामर को पता चल जाएगा, वो यहाँ रेसिपी में सेलेक्ट करेगा, रॉ मटेरियल डालेगा, ये आपका चिकन नूडल बनेगा, पैकेज होगा और आपके डिलीवरी वाले बंदे को मिल जाएगा और आपके यूजर तक पहुँच जाएगा। तो इन अ वे अब आपने क्या किया, आपका ये जो पूरा एक्सपेरिमेंट ट्रैकिंग था, ये जो रिसर्च लैब था, उसको आपने अपने मेन वाले प्रोडक्शन, अ, किचन से कनेक्ट कर दिया। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस ऑटोमेट हो गया। और अब सिंस आपके, अ, दुकान के ऊपर बहुत सारे आइटम्स थे, बहुत सारे मेन्यू आइटम्स थे आपके, अ, मेन्यू में, तो अब लोगों को वैरायटी दिखने लगी। तो कभी एक बंदे ने नॉर्मल नूडल्स खा लिया, कभी उसने चिकन नूडल्स खा लिया, कभी उसने मंचूरियन खा लिया। तो सडनली से now you were able to see a growth and you were able to see कि आप अब 300 ऑर्डर्स, 300 ऑर्डर्स या 250 ऑर्डर्स जो भी है इसका लिमिट आप ऑपरेट कर रहे हो। And this was such a sweet emotion जो आपने फील किया कि यार मैं जो एकदम सिंपल से किचन से मैंने स्टार्ट किया था, आज की डेट में मेरे पास एक पूरा प्रोडक्शन ग्रेड किचन है और साथ ही साथ एक रिसर्च लेबोरेटरी भी है जो बहुत ऑटोमेटेड तरीके से ऑपरेट कर रहा है। सो सब कुछ बढ़िया चल रहा है। आपके स्विगी वाले दुकान पे आपने 5 menu items, menu items add कर दिए हैं and you are getting on an average 250, uh, orders per day.
There is only one problem और आप आप उसको भी आइडेंटिफाई कर चुके हो। वो प्रॉब्लम ये है कि आपके पास एक मैकेनिज्म होना चाहिए, एक ऑटोमेटेड मैकेनिज्म होना चाहिए कि इन पाँचों में से किसी भी आइटम का अगर रेटिंग डिग्रेड करने लग जाए, लेट्स से चार के नीचे चला जाए, तो there should be some mechanism जो सीधे उस रेसिपी में चेंजेस लाए और उसको इम्प्रूव करके वापस इस ऑटोमेटेड पाइपलाइन में डाल दे। तो आपने यही किया, आपने अपने एडमिन डैशबोर्ड में जहाँ पे आपको हर मेन्यू आइटम का रेटिंग दिखाई देता है, उसको कनेक्ट कर दिया आपने इस एक्सपेरिमेंट वाले सिस्टम से। जैसे ही किसी भी मेन्यू आइटम का rating let's say less than 4.2 होता था, आपको एक नोटिफिकेशन आता था और आप उस पर्टिकुलर मेन्यू आइटम को उठा के स्टडी करते थे कि एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम हुई है। लेट्स से कोई पर्टिकुलर सीजनल वेजिटेबल अब खराब टेस्ट करने लग गया, तो आप झट से उसको हटा करके उसके बदले में कोई रिप्लेसमेंट वेजिटेबल यूज करते थे और उस नए रेसिपी को एक्सपेरिमेंट करते थे, इवैल्यूएट करते थे। इवैल्यूएट करके आप उसको इंटीग्रेट करते थे। इंटीग्रेशन में जो टेस्ट है वो सही से अगर रन हुआ तो आप उस नए रेसिपी को लाइक डिप्लॉय कर देते थे। तो अब आपके पास एक monitoring and in a way retraining system था जो आपके परफॉर्मेंस को कभी डिग्रेड नहीं होने देगा, ठीक है। और इन सब के अलावा अगर आप देखो तो और भी बिहाइंड द सीन्स बहुत सारी छोटी छोटी चीजें थी जिसका आपको ख्याल रखना था एज अ बिजनेस ओनर। जैसे कि अ, ये पूरा जो किचन है इसका सेफ्टी वगैरह आपको हैंडल करना है, इसका रेंट वगैरह आपको ट्रांसफर करना है, इसकी डेली की सफाई आपको हैंडल करनी है। ये जो आपके अलग अलग वेंडर्स हैं जहाँ से आप खाना मंगा रहे हो, रॉ मटेरियल मंगा रहे हो, तो यहाँ पर अकाउंट बनाना, यहाँ पर ऑर्डर प्लेस करना, वॉलेट में पैसे रिचार्ज करना, ये सारा चीज़ आप देखते हो। फिर यहाँ पे ये जो मशीन आपने खरीदी इसका लोन हैंडल करना, ई एम आईज पे करना, ये सब कुछ आप करते हो। तो यू कैन सी था ये छोटा सा एक बिजनेस जहाँ पर आप नूडल्स बेचते थे, बट कितने कंपोनेंट्स इसमें आ गए, ठीक है। तो आपके कॉलेज वालों को पता चला कि हमारे कॉलेज का एक बच्चा एंटरप्रेन्योरशिप कर रहा है और अच्छा कर रहा है, डेली के ढाई सौ ऑर्डर्स सर्व कर रहा है। तो आपको एक एंटरप्रेन्योरशिप मीट में एज अ स्पीकर बुलाया गया और आपसे पूछा गया कि What are your feelings on running this business जहाँ पे आप ढाई सौ नूडल्स डेली सेल कर रहे हो? तो आपके मन में एक ही बात आई कि जब मैंने शुरू किया था तो मैं सिर्फ एक सिंपल सा बंदा था जो अच्छा नूडल्स बनाता था। फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं इसके अराउंड एक बिजनेस बिल्ड करूँगा और बिजनेस बिल्ड करने के प्रोसेस में मैंने सीखा कि एक छो, छोटा सा सिंपल सा बिजनेस जहाँ पे आप नूडल्स बेचते हो, उसमें भी कितना कॉम्प्लेक्स चीज आ जाता है। अलग अलग जगह से सामान खरीदना, उसको सही से स्टोर करना, ऑटोमेटेड तरीके से कुकिंग करना, टीम में कुकिंग करना, नए मेन्यू आइटम्स ऐड करना, ऑटोमेटेड तरीके से मेन्यू आइटम्स ऐड करना, कस्टमर्स को हैंडल करना। So when you are good at cooking something, it does not necessarily mean कि आप उसके इर्द गिर्द एक अच्छा बिजनेस भी बना लोगे। तो ये जो पूरा Example मैंने आपको दिया वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए दिया because मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि एक सिंपल नूडल बेचने वाला बिजनेस में कितनी कॉम्प्लेक्सिटी है और आपको कितनी सारी चीजें करनी पड़ेंगी उस बिजनेस को सही से रन करने के लिए। अब I know आपके मन में क्या आ रहा होगा, आप सोच रहे होगे कि यार मैंने तो MLOps का वीडियो देखने के लिए यूट्यूब ओपन किया था, आप तो मुझे एक फूड बिजनेस कैसे चलाया जाता है वो सिखा रहे हो। बट डोंट वरी, अब हम लोग एम Machine Learning का जो कनेक्शन है इस पूरे Example से वो देखेंगे। सो, थोड़ी देर के लिए एक Example और लेते हैं। मान लो आप एक कंपनी में ज्वाइन कर रहे हो एज अ डेटा साइंटिस्ट और वो कंपनी है let's say E S P N Cricinfo, it's a famous cricket website, और आपको वहाँ पर कुछ Machine Learning models बनाने के लिए हायर किया गया है। जैसे कि लेट्स से आपको एक मॉडल बनाने को दिया गया है और वो मॉडल ये है कि अभी जिस टीम की बैटिंग चल रही है आपको at any point of time ये प्रिडिक्ट करना है कि वो टीम बैटिंग खत्म होने के बाद कितने रन्स बनाएगी। जैसे मान लो मैच चल रहा है फिफ्टी ओवर्स का, अभी तीस ओवर हो चुके हैं और आपकी जो टीम है वो दो सौ रन बना चुकी है, पाँच विकेट आउट हो चुके हैं। तो based on the current circumstances और past historical data you have to predict कि पचास ओवर्स के एंड में स्कोर कितना होगा। लेट्स से साढ़े तीन सौ, नौ विकेट आउट होंगे। ठीक है, ये आपको मॉडल बनाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इस Example के थ्रू ये पूरा कनेक्शन समझेंगे जो हमने अभी तक पढ़ा, ठीक है। तो फिलहाल थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारे पास एक डेटाबेस है जहाँ पे सारा डेटा रखा हुआ है क्रिक इन्फो का। इससे एक बैकएंड कनेक्टेड है और उस बैकएंड से हमारा फ्रंट एंड कनेक्टेड है जहाँ पे यूजर्स जा करके मैचेस वगैरह का स्कोर देखते हैं। अब आपको बोला गया कि भाई आपको बनाना है एक Machine Learning मॉडल जो इस फ्रंट एंड में इंटीग्रेट हो जाएगा और छोटा सा ऐसा दिखाएगा कि innings score predictor equal to this will be the score, 320 बनेगा, ठीक है। तो अब ये बनाने के लिए आपको ना एक स्ट्रक्चर फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। आप ऐसे नहीं बस हवा में ये मॉडल बना सकते हो। जैसे मैं एक एक करके आइडियाज इंट्रोड्यूस करता हूँ और आपको बताता हूँ आप ये प्रोजेक्ट एक्चुअली एट स्केल अच्छे से कैसे बनाओगे। तो सबसे पहले आप ये नहीं करोगे कि आपको जब भी मॉडल बिल्ड करना है या मॉडल का लाइक वर्जन अपग्रेड करना है तो आप इस डेटाबेस में से सी एस वी फाइल्स को डाउनलोड करोगे और उसके ऊपर अपने मॉडल को ट्रेन करोगे। नहीं, ऐसा आप इसलिए नहीं करोगे बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल एक रनिंग डेटाबेस के अंदर से इस तरीके से बार-बार एंट्रीज एक्सट्रैक्ट करना is not a good practice. Second, कल को ऐसा हो सकता है ना कि क्रिक इन्फो के ऊपर सिर्फ एक ही Machine Learning मॉडल ना चल रहे हो, पचासों Machine Learning models चल रहे हो। तो ideally you should have a structure like data warehouse. So what you will do is कि अपना Machine Learning मॉडल बिल्ड करने के भी पहले आप अपना डेटा इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी करोगे, ठीक है। ठीक वैसे ही जैसे आपने यहाँ पर अपना इन्वेंट्री के लिए एक इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम बनाया था कि आपको मल्टीपल जगहों से रॉ मटेरियल आ रहा है, आप उसको एक जगह पे स्ट्रक्चर कर रहे हो और फिर उसको अपने सिस्टम में आगे भेज रहे हो। तो सिमिलरली आप अपने लिए भी एक डेटा वेयरहाउस बनाओगे। इस डेटा वेयरहाउस में हो सकता है आपके डेटाबेस से डेटा आए, हो सकता है किसी एपीआई से डेटा आए, हो सकता है किसी स्ट्रीमिंग सर्विस से भी डेटा आए, लाइक अपाचे काफका। इन सारी चीजों के बारे में हम आगे बात करेंगे। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, एक ईटीएल पाइपलाइन चलाओगे जो इन सारे डेटा को एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में लेके आएगा, ऑर्गेनाइज करेगा और इस डेटा वेयरहाउस में लोड करेगा। अब इस डेटा वेयरहाउस में एक बार अगर डेटा आ गया तो नॉट ओनली आपका एमएल मॉडल इसको अच्छे से यूज कर सकता है, बट और भी जो आपके एमएल models हैं या एनालिटिकल सर्विसेज हैं, डैशबोर्ड्स वगैरह आपको बनाने हैं, वो सब भी इस स्ट्रक्चर का फायदा उठा सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपके इस इन्वेंट्री की वजह से किचन में भी खाना बन पा रहा था, और यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स भी हो पा रहे थे। तो यही बेनिफिट है इस डेटा वेयर हाउस को बनाने का। तो ये जो पहला कंपोनेंट आपने सीखा था वो यहाँ पे भी एप्लीकेबल है। यहाँ पर आप इसको डेटा मैनेजमेंट बुलाओगे, यहाँ पे आपने इसको इन्वेंट्री मैनेजमेंट बुलाया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब मान लो यहाँ पर आप अपना एमएल मॉडल बिल्ड कर रहे हो, तो ऐसा तो नहीं है कि आप अकेले काम करोगे, हो सकता है कि आपकी दो तीन लोगों की टीम हो और तीनों लोग साथ में मिलके इस कोड को, एमएल मॉडल को बिल्ड कर रहे हो। तो ऑब्वियसली ऐसा आपको एक सिस्टम चाहिए पड़ेगा जहां पर एक बंदा अगर कोई चेंजेस कर रहा है तो वो चेंजेस आपको रिफ्लेक्ट हो, आप जो चेंजेस कर रहे हो उस बंदे को रिफ्लेक्ट हो, सो that आप हमेशा सिंक में ऑपरेट करो। तो बेसिकली ये जो वर्जन कंट्रोल की फिलॉसफी है जो आपने यहाँ पे रेसिपी बुक के थ्रू इम्प्लीमेंट की थी, वो सेम वर्जन कंट्रोल आपको यहाँ पे अपने कोड में भी अप्लाई करना चाहिए, सो that एक बंदे ने अगर कोड में कुछ चेंज किया तो दूसरे बंदे को दिखाई दे जाए और वो अपडेटेड कोड के साथ काम करे। तो यू कैन क्लियरली सी कि वर्जन कंट्रोल आपको अपना फूड बिजनेस चलाने में भी रिक्वायर्ड था, क्रिक इन्फो वाली वेबसाइट में भी उसकी ज़रूरत पड़ रही है। Let's talk about automation. यहाँ पर हमने क्या किया था, एक मशीन खरीद के ले आए थे जिसमें अगर आप रॉ मटेरियल डालो और रेसिपी बता दो तो वो खाना बना के पैक करके आपको दे देता है। सिमिलरली एक एमएल मॉडल बनाने में बहुत सारे स्टेप्स होते हैं। आप डेटा को प्री प्रोसेस करते हो, आप उसके अंदर से फीचर्स एक्सट्रैक्ट करते हो, उसके बाद आप अलग-अलग एमएल models को ट्राई करते हो, उसके बाद आप इवैल्यूएट करते हो। अब ये सारे स्टेप्स आप चाहो तो एक पाइपलाइन के थ्रू भी कर सकते हो। आपने पाइपलाइंस के बारे में पढ़ा होगा, साइकिट लर्न पाइपलाइंस। तो आप क्या कर सकते हो, आप वो सेम लेवल ऑफ ऑटोमेशन यहाँ पे भी इंट्रोड्यूस कर सकते हो with the help of ML pipelines. और लोग ऐसा करते हैं कि ये सारा का सारा स्टेप एक साथ हो जाए और फिर यही एमएल पाइपलाइंस को आप प्रोडक्शन में डिप्लॉय भी कर देते हो। ठीक है, अगली चीज एक्सपेरिमेंट ट्रैकिंग। सो अगर आपको याद होगा हमारे खाने वाले Example में जब रिसर्च लैब में अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स रन हो रहे थे तो हमने एक फिलॉसफी इंट्रोड्यूस की थी कि जब भी कोई भी एक्सपेरिमेंट होगा हम उसके इर्द गिर्द जो भी डेटा है सबको केयरफुली ट्रैक करेंगे सो that हम उस एक्सपेरिमेंट को रिप्रोड्यूस कर पाए जब भी हमें ज़रूरत हो। सिमिलरली यहाँ भी जब आप एक स्कोर प्रेडिक्टर बना रहे हो तो आप बहुत अलग-अलग टाइप के एल्गोरिदम्स यूज करोगे। आप रैंडम फॉरेस्ट ट्राई आउट करोगे, एक्सजी बूस्ट ट्राई आउट करोगे, आप न्यूरल नेटवर्क्स ट्राई आउट करोगे। ऐसा भी हो सकता है कि आज आपके पास कुछ डेटा है, कल और ज़्यादा डेटा आ जाए तो अपडेटेड डेटा के ऊपर भी आप अलग अलग models बनाओगे। सो बेसिकली बहुत सारे परम्यूटेशंस कॉम्बिनेशंस में आप मॉडल डेवलपमेंट करोगे। तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप नॉट ओनली ये सारे एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट करो बट इन सारे एक्सपेरिमेंट्स को बहुत केयरफुली ट्रैक करो बिकॉज़ अगर आपने ट्रैक नहीं किया तो आपका जो बेस्ट मॉडल है वो बना कैसे, वो चीज़ आपको शायद याद ही नहीं रहेगी। कौन सा डेटा यूज़ किया, कौन सा मॉडल यूज़ किया, क्या कोड लिखा, ये आपको इन प्लेस रखना पड़ेगा, तभी आप केयरफुल एक्सपेरिमेंट ट्रैकिंग कर पाओगे। ठीक है? उसके बाद अगला एस्पेक्ट आया था C I C D integration and development वाला एस्पेक्ट। यहाँ पे क्या हो रहा था, हम जैसे ही कोई एक पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट को फाइनलाइज कर ले रहे थे कि इस एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट सबसे प्रॉमिसिंग है, तो हम उसको उठा करके हमारे इस मशीन में डाल रहे थे और टेस्ट कर रहे थे कि इस रेसिपी से जो खाना बनेगा वो अच्छा है या नहीं। तो सिमिलरली आपको यहाँ पर भी एक सी आई इंट्रोड्यूस करना पड़ता है कि आपने एक मॉडल बनाया, ठीक है, अब आप इस मॉडल को इस पूरी वेबसाइट के कोड के साथ इंटीग्रेट करते हो और देखते हो कि पूरा कोड ऑन द होल सही से चल रहा है या नहीं। जब मैंने ये नया मॉडल ऐड किया इस वेबसाइट में तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वेबसाइट की फंक्शनिंग खराब हो गई, वेबसाइट भी सही से चलना चाहिए और ये जो नया मॉडल ऐड हुआ है वो भी सही से चलना चाहिए। तो मैं ये केयरफुली इंटीग्रेट करूंगा, ठीक है। At any point whenever I am adding something new, I will have to integrate it to the entire code base of the website, ठीक है। And once it is integrated, tested, तो मैं क्या करूंगा, मैं उसको प्रोडक्शन पे डिप्लॉय कर दूंगा सो दैट सारे यूजर्स उसको यूज कर पाए। तो that would be continuous deploy, deployment या डिलीवरी। तो सी आई सी डी यहाँ पर भी आपको इंट्रोड्यूस करना है। उसके बाद हमारा वहां पर एक कंसर्न था कि जो नया रेसिपी हमने ऐड किया, जो नया मेन्यू आइटम ऐड किया, व्हाट इफ उसका रिव्यूज ओवर टाइम खराब हो जा रहे हैं। तो वहां पर हमने मॉनिटरिंग का कॉन्सेप्ट रखा था कि कभी भी 4.2 से कम हो जाएगा तो मुझे एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि ये पर्टिकुलर मेन्यू आइटम खराब परफॉर्म कर रहा है। सिमिलरली एमएल models भी ओवर टाइम डिग्रेड करते हैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में कॉन्सेप्ट ड्रिफ्ट के बारे में बताया था। अलग अलग टाइप के ड्रिफ्ट्स होते हैं, concept drift, data drift, model drift. The idea is कि थोड़े टाइम के बाद हो सकता है कि आपका Machine Learning मॉडल उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, और इसके कई रीजंस हैं। सीजन चेंज हो गया तो लोगों का प्रेफरेंस टेस्ट, प्रेफरेंस चेंज हो गया, टेस्ट चेंज हो गया। कल को आपने एक नई कंट्री में लॉन्च किया अपना प्रोडक्ट तो वहाँ के लोग थोड़े अलग ढंग से बिहेव कर रहे हैं। तो जो भी है, इस तरह का डेटा अगर आपके पास आता है, आप इसको बहुत केयरफुली मॉनिटर करोगे कि आपके जो प्रिडिक्शंस हैं, जो आउटपुट निकल के आ रहा है आपके मॉडल से, वो सही है या नहीं। जैसे मैं आपको एक Example देता हूँ, मान लो आपने ये स्कोर प्रिडिक्टर बनाया था आईपीएल के लिए, बट आपने इसको चला दिया वर्ल्ड कप में, तो आपने नोटिस किया कि वर्ल्ड कप में उतने अच्छे से प्रिडिक्शंस नहीं आ रहे हैं, तो आप इस बात को मॉनिटर करोगे और मॉनिटर करने के बाद आप क्या करोगे, आप अपने मॉडल को रीट्रेन करोगे। सो बेसिकली आपका ये जो पूरा एक्सपेरिमेंट ट्रैकिंग वाला पाइपलाइन है उसको आप ट्रिगर कर दोगे और फिर से सी आई सी डी सब कुछ होगा और मॉडल डिप्लॉय होगा और फिर उसको भी आप मॉनिटर करोगे। तो बेसिकली इन अ लूप आप ये सारा काम करते रहोगे। और फिर इसके अलावा प्रोविजनिंग तो है ही, जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि इस बिजनेस को चलाने के लिए आपको कई तरह का ख्याल और रखना है, दुकान से रिलेटेड सारी डॉक्यूमेंट्स, रेंट ट्रांसफर्स, इन दुकानों से जो आप सामान मंगा रहे हो उसके इनवॉइसेस, ये मशीन का जो आपने लोन ले रखा है उसका डॉक्यूमेंट, ईएमआई, ये सब कुछ आपको चाहिए। सिमिलरली ये जो पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर आप क्लाउड पे लेके जा रहे हो, अलग-अलग टूल्स यूज कर रहे हो, उन सबको साथ में ला करके काम करवाने के लिए आपको जो जो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है वो प्रोविजनिंग आपको यहाँ पर भी चाहिए, ठीक है। एंड लास्टली एक चीज़ मैंने ये फूड वाले Example में डिस्कस नहीं किया था, वो है गवर्नेंस। एक बिजनेस रन कर रहे हो तो आपको हर time you will have to be very careful with governance. जो सामान आपके पास आ रहा है आप उसको केयरफुली चेक करोगे, जो सामान आपके साइड से निकल के बाहर जा रहा है उसको भी आप केयरफुली, अ, ट्रैक करोगे कि कहीं हम कुछ लीगल चक्कर में ना पड़ जाएं, ठीक है। कल को let's say यहाँ पे एक कॉकरोच निकल गया तो कोई कस्टमर आपको कंज्यूमर कोर्ट में खींच के ले जा सकता है, तो क्वालिटी चेक्स पूरे टाइम लगे हों। वही सेम चीज़ यहाँ पे भी एप्लीकेबल है कि आपके मॉडल से जो भी प्रिडिक्शंस निकल रहे हैं वो किसी को हर्ट ना कर रहे हो, किसी को परेशान ना कर रहे हो। अ, हालांकि ये स्कोर प्रिडिक्टर वाले Example में तो ऐसा कुछ नहीं होगा, but let's say chat GPT जैसा आपने एक मॉडल बनाया जो लोगों से बात करता है, what if वो बात करने के प्रोसेस में रेसिस्ट आउटपुट दे रहा है या फिर किसी particular class of human beings को, अ, नीचा दिखा रहा है, तो इस तरह की चीज़ों को आपको पूरे तरह से गवर्न करना पड़ेगा, अदरवाइज आप लीगल चक्करों में पड़ सकते हो। तो मैं बस आपको दो चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। फर्स्ट, ये जो हमने फूड वाला Example लिया, एक ML system is highly relatable to this food वाला example, first thing. Second is, जिस तरीके से सिर्फ अगर आपको नूडल बनाना आता है तो इससे ये प्रूव नहीं होता है कि आप एक नूडल शॉप खोल के वो बिजनेस रन कर लोगे।
सिमिलरली अगर आप एक डेटा साइंटिस्ट हो और आपने अपने मशीन पर एक एमएल मॉडल बना लिया, तो इट डज नॉट गारंटी कि वो एमएल और एमएल मॉडल एक Software का पार्ट बन करके वन करोड़ यूजर्स को हेल्प कर पाएगा और रेवेन्यू जनरेट कर पाएगा। What I am trying to say is कि सिर्फ एक एमएल मॉडल बना लेना और एक एमएल सिस्टम बनाना जो एक साथ लाखों करोड़ों कंकरेंट यूजर्स को हैंडल करते हुए करोड़ों का रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, ये दोनों दो बहुत अलग चीजें हैं। और इसी जगह पे आता है MLOps। MLOps वो चीज है जो आपके लैपटॉप पे पड़े हुए एमएल मॉडल को उठा करके एक फुली फंक्शनल एमएल सिस्टम में कन्वर्ट करता है जो हाईली scalable होता है। मींस कितने भी लोग आकर के इसको यूज करें, ये सिस्टम टूटेगा नहीं। So now I want to go back to the starting of the lecture. सबसे पहले वहीं से स्टार्ट करते हैं जहां पर आ, हम सबसे पहले आए थे। ये स्टेटमेंट मैंने आपसे बोला था, बताओ ये ट्रू है या फॉल्स है। MLOps is the practice of deploying machine learning models into production. I guess अब आपको समझ में आ रहा है this statement is false. MLOps is much more than that. MLOps is handling the data infrastructure. MLOps also includes version control. MLOps also include experiment tracking. MLOps also include CI/CD pipelines, machine, uh, machine learning pipeline automation. It also includes provisioning. It also includes governance और बहुत सारी चीजें जो मैंने आपको बताई भी नहीं। सो, एक बार अगर हम इस डेफिनेशन पे फिर से जाएं तो एक बार पढ़ते हैं। MLOps refers to the practice and discipline within machine learning that aims to unify and streamline the machine learning system development, जहां पे हम एक्चुअली एक Machine Learning मॉडल बना रहे हैं, and machine learning system operations, उसके इर्द गिर्द की जितनी चीजें हैं, डेटा का मैनेजमेंट, एक्सपेरिमेंट का tracking, CI/CD pipeline, governance, provisioning, ये सब कुछ, इन दोनों को जो मिला करके सेट ऑफ प्रिंसिपल्स बनते हैं, हम उनको MLOps बुलाते हैं। ठीक है, and the whole idea of MLOps is कि एक बेचारे से एमएल मॉडल को जो कि एक लैपटॉप पे रिजल्ट्स दे रहा है, उससे आप एक फुली फंक्शनल एमएल सिस्टम कैसे बनाओगे जो हाईली scalable है और अपनी कंपनी के लिए रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। ठीक है, एक लास्ट फ्लो चार्ट मैं आपको दिखाना चाहूंगा।
just to give you some more perspective, MLOps lies at the intersection of three things, ठीक है। First is machine learning, obviously ML model होगा ही नहीं तो MLOps लगाओगे किस पे। Second is data engineering, machine learning is all about data, तो डेटा का careful management is very important, तो वहां पर भी काफी काम चलता है। एंड लास्टली डेवऑप्स के principles. DevOps is basically a field of computer science जहां पर हम Software सिस्टम्स को प्रोडक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं उसके बारे में काफ़ी बातचीत होती है। तो ये जो C I C D pipelines हुए, मॉनिटरिंग का कॉन्सेप्ट हुआ, ये सब डेवऑप्स से आता है। तो यू कैन सी कि कितना कॉम्प्लेक्स चीज़ है MLOps कि तीन अलग-अलग डिसिप्लिन्स से मिलके बना है। आपको अगर MLOps सीखना है, क्यों बोला जाता है कि MLOps एक डिफिकल्ट चीज़ है सीखना? बिकॉज ऑलरेडी जो तीन बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें थी वो आपको आनी चाहिए in order to understand MLOps कैसे काम करता है। आपको Machine Learning आना चाहिए, आपको डेटा Engineering का आइडिया होना चाहिए, आपको डेवऑप्स के प्रिंसिपल्स और टूल्स पता होने चाहिए, तब जाकर के आप यहाँ सेंटर पे आते हो और MLOps के इंजीनियर बनते हो। एंड दैट इज वाई आज की डेट में इतना डिमांड है MLOps इंजीनियर्स का या Machine Learning इंजीनियर्स का, because they are the guys who first of all know how to build ML models, and they are the guys who also know how to convert that ML model into highly functional and scalable ML systems. So this was my attempt to explain you what MLOps is. Honestly, जो मैंने लास्ट में बोला ये मैं 10 मिनट के वीडियो में भी सेम बात बोल के आपको चीज़ें समझा सकता था, but I took a slightly longer route जहाँ पे एक पूरा Example दे करके मैंने अपनी बात प्रूव करने की कोशिश की। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करो। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ डू सब्सक्राइब। आगे MLOps के ऊपर और बहुत सारा कंटेंट आने वाला है इस चैनल पे, तो सब्सक्राइब करने पे आपको, अ, नोटिफिकेशन आता रहेगा। अ, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।